आज का पंचांग आज के महाँपाय के बारे में मेश राशी वालू आपका कोई महतपून कारेपूरा होगा बिजनेस के मामलों में संहलकर रहें प्रेम प्रसंगों में मधुर्ता रहेगी स्वास्त की प्रतिला परवाही न करें विरिश राशी वालूं उधार दिये हुए पैसे वापिस मिलेंगे धहरे और शांती से काम लें बिजनिस में कोई बदलाव हो सकता है उच्चा अधिकारियों को सहयोग भी बना रहेगा मिथुन राशी वालों आज का दिन अच्छा बीतेगा बिजनिस में भविश्य संबंधी योजनाएं बनेंगी अधिकारियों के साथ संबंध और अधिक मजबूत होंगे घर में आपसी प्रेम भाव बना रहेगा व्यायाम पर भी अवश्य ध्यान दे करक राशी वालों आपकी हिम्मत और होसला बना रहेगा आएके साधन बढ़ेंगे किसी भी काम में जल्दबाजी ना करें लव पार्टनर के साथ मुलाकात होगी करन्या राशी वालों किसी खास व्यक्ती से मुलाकात हो सकती है कोई बड़ा फैसला लेने से पहले सोच विचार करें लव अफेर्स के मामले में लखी रहेंगे वीमारियों से अपना बचाव अवश्य करें करन्या राशी वालों कोई शुप समाचार मिल सकता है फिजूल खर्ची पर रोग लगाएं कारुबार बढ़ाने की योजना हाथ में आ सकती है प्रेम संबंधों को भी मर्यादपून रखना ज़रूरी है तुला राशी वालों किसी समस्या का समाधान आज मिलेगा नस्दी की लोगों का भी सहयोग मिलेगा काम की अधिक्ता की वजह से तनाव रहेगा काम की अधिक्ता की वजह से तनाव रहेगा विरिश्चिक राशी वालों परिवार को समय दे लोगों के साथ मेल मिलाब करें, व्यवसाय में माहौल को अनुकूल बनाए रखें, पारिवारिक जीवन सामाने रहेगा धनु राशीवालों, आज आपकी कोई समस्या हल होगी, मानसिक सुकून मिलेगा, घर परिवर्तन समबंधी कोई योजना बनेगी, आर्थिक समस्या का हल होगा मकर राशी वालों, आज दिन का समय आध्यात में कामों में बीतेगा, प्रॉपर्टी में निवेश कर सकते हैं कारेक्षेत्र में कोई महतुपूर्ण जिम्मेदारी मिल सकती है, कब्ज और गैस की परिशानी रहेगी कुम्ब राशी वालों, आज किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है, आपके किसी विशेश कारेकी सराहना होगी, कोई ओफिशल समस्या हल होगी, बाहर के खानपान से परहिस गरें मीन राशी वालों, अपने निर्णेयों को ही प्रात्मिक्ता दें, किसी भी प्रकार के प्रलोभन से बचें, कोई ओफिशल यात्रा भी संभव है, परिवार में शान्ति पूर्ण माहौल रहेगा, नियमित, व्यायाम और योग करें इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं, अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं, तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही अपनी राए क कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, धन्यवाद